A B C हम लोग के पास 3 वोल्ट मीटर दिया है प्यारे बच्चों, और इस 3 वोल्ट मीटर की हमें रीडिंग कंपेयर करनी है। तो रीडिंग कैसे निकाला जाता है भाई वोल्ट मीटर का? सिंपल सी बात है, वोल्ट मीटर की reading V is equal to IR निकाला जाता है। जब करंट पता हो, रेजिस्टेंस पता हो तो रीडिंग आ जाएगी वोल्ट मीटर की। तो सबका तो रेजिस्टेंस दिया है, एक का R है, इसका R है, देख रहे हो, और इसका 1.5 R है B का, और C का 3R है, सबका तो रेजिस्टेंस दिया है। तो जब आप सबका रेजिस्टेंस दिया है तो हम सभी में करंट कैलकुलेट कर लें। तो करंट कैसे कैलकुलेट करते हैं वो वाली चीज़ हम लोग एक बार देख लेते हैं। मान लो यहाँ से करंट I I, suppose यहाँ से करंट I आ गई, तो इस वाले में जो करंट गई वो I1 गई होगी और इस वाले में I2 गई होगी, ठीक है। तो अब करंट डिवाइडर रूल पढ़े होगे, ये डायरेक्ट करंट निकालना नहीं पढ़े हो तो फिर से ये सीख लो, जिसको जिसको नहीं आता है ये सीख लो। ये बहुत ही अच्छा टेक्निक है, बहुत ही अच्छा ट्रिक है करंट निकालने का। ये मेन करंट I है और ये रेजिस्टेंस R1 है और ये R2 है, और इसमें करंट I1 गई होगी, इसमें करंट I2 गई होगी, और I1 I2 बराबर भी हो सकते हैं भाई, डिपेंडिंग अपॉन वैल्यू। R1 और R2 बराबर हो गया तो I1 I2 बराबर हो जाएगा, 50-50 जाएगा, ठीक है। अगर R1 की वैल्यू ज़्यादा है तो इसमें करंट कम जाएगी, R2 की वैल्यू कम है तो इधर से सारी करंट जाएगी, R2 की वैल्यू 0 है तो सभी करंट इधर से चली जाएगी। तो डायरेक्ट निकालने का तरीका है I1 direct निकालने का तरीका है I1 इस वाले में करंट निकालना है ना, इसमें करंट निकालना है तो इस वाले रेजिस्टेंस को लेंगे R2 और summation of R1 plus R2 multiplied by main current. ये अब मुझे I2 निकालना है तो I2 निकालने का तरीका है, इसमें करंट निकालना है ना तो इस रेजिस्टेंस को काउंट करो R1 और divided by summation of resistance R1 और मेन करंट I, इसको बोलते हैं करंट डिवाइडर रूल। तो ये करंट डिवाइडर रूल अगर मैं लगाऊं तो I1 की वैल्यू I1 देखना, इसमें मैं करंट निकाल रहा हूं इस वाले में, तो इस वाले ये एक रेजिस्टेंस यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। तो I1 अगर मैं निकाल रहा हूं तो ये इस रेजिस्टेंस को छोड़ दूंगा, ये रेजिस्टेंस दूंगा 3R और डिवाइडेड बाई 1.5, 1.5 R का मतलब है कि 1.5 15R by 10, मतलब ये आ जाएगा 3R by 2, ठीक है। तो divided by summation of resistance, तो 3R और प्लस 3R by 2 और divided multiplied by main current I, ये आ गया I1। तो I1 की वैल्यू यहाँ से हमें डायरेक्ट मिल जाएगी, वो आ जाएगी 3RI और ये आ जाएगा ये 6 6 और ये 9R और ये डिवाइड 2 ऊपर चला गया तो ये 3 टाइम्स इससे कट गया, मतलब ये आ जाएगा 2R ने R को कट गया 2I upon 3। तो 2I upon 3 actually current I1 है इस वाले में, ये रेजिस्टेंस है भाई, और इधर जो रेजिस्टेंस लगा है, इधर जो वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस है उस वाले में जो करंट है I2 है। तो अगर इधर I1 है 2/3 है तो I2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो I2 की वैल्यू आ जाएगी, I2 की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से I/3। भाई एक ये I1 2I/3 है तो I2 की वैल्यू I/3 आ जाएगी। यहाँ से आप बेहतर तरीके से इसको निकाल सकते हो। तो चलो, तो ये मुझे पता चल गया I1 I2, clear है सबको? चलो समझ में आया ना I3 कैसे आया। इसमें I में से I2 की वैल्यू आ जाएगी I minus I1, ठीक है। तो ये, तो यहाँ से अगर इसमें रीडिंग निकालोगे, B में रीडिंग निकालोगे तो B की रीडिंग ऑफ B लिखूंगा, reading of B, reading of B, तो B की रीडिंग आ जाएगी IR के इक्वल आ जाएगी, और I इसमें I1 current है तो 2I multiplied by 3, और इसकी रेजिस्टेंस कितनी है बोलो 3R/2, तो 3R/2, तो 3 ने 3 को 2 ने 2 को, that is IR। तो IR जो है रीडिंग आ गया B का। C का रीडिंग निकालो, ठीक है, reading of C, reading of C, C की रीडिंग आ जाएगी, C में कितना करंट जा रहा है I/3, और C का रेजिस्टेंस कितना बोलो 3R, तो ये आ जाएगा 3R, तो 3 ने 3 को that is IR, तो ये आ गया अपना C की रीडिंग, मतलब B और C की रीडिंग इक्वल आ गई। और ये जो A है इसकी रीडिंग कितनी आ जाएगी, सिंपल सी बात है, इसकी रेजिस्टेंस R है और इसमें मेन करंट I है, तो रीडिंग ऑफ A जो आ जाएगा वो IR आ जाएगा वो भी, ठीक है। मतलब IR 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 तीनों की रीडिंग सेम आ रही है। तो फाइनली इस क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है, फाइनली इस क्वेश्चन का प्यारे बच्चे जो सोल्यूशन है वो तीनों की रीडिंग सेम आ गई, that is C option सही है। चलो।